हेलो फ्रेंड वेल्कम टो मैं चैनल नमीता किचेन कॉर्णर मैं नमीता और आज मैं आप लोग के साथ ओट्स पराठा की रेसेपी सेयर करने जा रही हूँ यह हेल्दी तो होता ही है और बहुत ही जादा स्वाधिश्ट होता है तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं य बाकी बच्चे हुए को इसके बाद ग्राइन कर लेंगे तो यह देख्ये एक दम फाइन पॉडर ये बनकर तयार हुआ है इसमें हमें बिल्कुल भी बड़े बड़े ओर्ट नहीं रखने है यह देख सकते हैं आप एक दम चिकना सा यह पॉडर बनकर तयार हुआ है तो अब यहां पर हमने थोड़ी सी सब्जिया ली हैंट गांजर और प्याज को क्शोय चोटे गडा है सब्जिया को सब्जिया के ऊड़ीस काट हम एकड़ियों नमक डाल कर थहां अपले निया पता नमक भीया उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका soft आटा गुन कर तयार कर लेंगे आप इन सब्जियों के जगा अपनी पसंद की कोई सब्जियां भी ले सकते हैं उससे भी पराठा अच्छे बनेंगे तो यह देखें इसी तरीके से हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर soft आटा लगाएंगे ओट जो है वो बहुत ही अच्छा healthy grain होता है और इस तरीके के पराठा बना कर आप खाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा स्वाधिस्ट भी लगेगा तो अभी आप देख सकते हैं यह आटे को हमने बहुत ही अच्छे से मसल कर soft कर लिया है और अब हम इसे थोड़ा सा तेल लगा कर चिकना कर लेंगे क्योंकि यह देखिया हाथों में है चिपक रहा है तो यहाँ पर हम थोड़ा सा घी या तेल कुछ भी ले लेंगे इस तरीके से हाथों में लगा कर इसके हम तीन इक्वल पार्ट बना लेंगे एक कप ओट्स में तीन मीडियम साइज के पराठे बनकर तयार हो जाते हैं और आप देख सकते हैं तीन इक्वल पार्ट में हमने इसे डिवाइट कर दिया है और अब हम इसे पराठे बनाना स्टार्ट करेंगे थोड़ा सा चकले पर भी हम ऐल लगा लेंगे ताकि पराठे जो हैं वो चिपके नहीं डस्टिंग हम नहीं करेंगे सुखे आठे का इसी तरीके से ऐल लगा कर हम इसे बना लेंगे ये देखे एक लोई को हमने ले लिया है और अब हम इसे इस तरीके से राउंड सेफ दे देंगे उसके बाद हम इसे चिप्टा करकर बेलेंगे और ये पराठों को हमें हलके हाथों से बेलना होगा और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलेंगे क्योंकि हमने इसमें सबजिया डाली है थोड़ा सा मोटा रखेंगे रोटी से बस थोड़ा सा मोटा बहुत ज़्यादा नहीं ये देखे इस तरीके से हम इसे हलके हाथों से बेलेंगे इसके किनारे जो है इसी तरीके से बनते हैं फटे फटे से थोड़े से क्यूंकि हमने इसमें सबजिया डाली है इसलिए आप इसे गोल सेब देना चाहते हैं तो किसी गोल बर्दन से काट सकते हैं इसी तरीके से हम सारे पराठों को बेल लेंगे ये देखिए इस पराठे हैं वो बन गए हैं अब हम इन्हें सेख लेंगे तवा को हमने गरम कर लिया है और गरम तवे पर हम ये पराठा को डाल देंगे और जब ये एक साइट से हलका सा पक जाए तब हम इसे पलट कर दूसरे साइट से भी पका लेंगे और गैस के फ्लेम को हमने मीडियम और बहुत ज्यादा पलटना भी नहीं होता है बहुत ज्यादा हम पलटेंगे तो इह को टूट जाएंगे तो एक बर जब यह अच्छे से सेक जाए तब हम इसे पलट कर दूसरे साइट से भी सेख लेंगे तो यह देखें दोनों तरफ यह चाहिए पनी अपया तो अभी आप देख सकते हैं यह पराठा जो है वो अच्छा सा गोल्डेन हलका हलका सा हो गया है दोनों साइट से हमने इसे अच्छे से गोल्डेन हलका हलका कर लिया है और यह पराठा बनकर तयार हो गया है इसी तरीके से हम सारे पराठों को बना कर तयार कर लेंगे तो अभ के लिए या फिर ब्रेकफार्श दोनों के लिए बहुत अच्छा रहेगा आपको मेरी ये ओट्स पराथा की हेल्दी रेसेपी कैसी लगी अगर अच्छी लगी है तो रेसेपी को लाइक से और कमेंट करें और मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब करें मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बबाई